Hello everyone, welcome to Learning Science. आज का हमारा Example है a sphere of radius R carries a charge. हमारे पास एक स्फीयर है जिसका radius R है और उस पर जो चार्ज है वो Q है, which is uniformly distributed over the surface of the sphere. और ये जो चार्ज है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है सरफेस पर with surface charge density, और surface charge density है Q divided by 4 pi r square. This shell of charge Q is rotating about an axis of sphere, और ये जो शेल है, कवर है चार्ज का, वो रोटेट हो रहा है इस स्फीयर के एक्सिस के अबाउट, और उसका जो वेलोसिटी है वो है omega radian per second. Angular velocity है हमारा omega radian पर सेकेंड, और हमें निकालना है magnetic moment. तो ये है आज का क्वेश्चन। तो सोल्यूशन यहाँ पर दिया है, हमें कंसिडर करना है एक स्फीयर को जिसका radius है R, consisting of large number of narrow band shown shaded in the figure, और ये बहुत सारे पतले बैंड्स के कॉम्बिनेशन से बने हैं जो कि यहाँ पर फिगर में दिखाया है। आंसर जो है वो यहाँ पर दिया है, इसको हम कॉपी पर करेंगे। तो सोल्यूशन में सबसे पहले हमें कंसिडर करना है एक स्फीयर को, ये सर्कल नहीं स्फीयर है, ठीक है, फुटबॉल जैसा शेप है, और उसका सेंटर है O, और स्फीयर का radius जो है वो कैपिटल R है। फिर उसका एक बैंड हमें कंसिडर करना है, बैंड जैसे कि हेयर बैंड होता है, रिंग जैसा शेप, ठीक है, एक छोटा सा हिस्सा हमें कंसिडर करना है इस स्फीयर का, जिसको मैंने यहाँ पर शेडेड रिप्रेजेंट किया है। इसी की कॉम्बिनेशन से पूरा हमारा स्फीयर बना है। अब ये है हमारा स्फीयर, ठीक है। तो बैंड का शेप कैसे होगा? बैंड का शेप जो है वो ऐसे होगा, रिंग जैसा शेप होगा, ठीक है। और यहाँ पर ये लाइन भी radius रिप्रेजेंट करता है। ये जो डिस्टेंस है, ये लाइन स्ट्रेट है, ठीक है, आप बुक में देख सकते हो। ये जो डिस्टेंस है वो हमारे इस बैंड का radius है, ये जो स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। और ये radius बराबर होता है आर साइन थीटा के। और ये हमें कैसे पता चला? हमने कंसिडर किया कि ये जो दो लाइन है उसके बीच में एंगल थीटा है, ये वाला एंगल है डी थीटा, तो इसी से हमें पता चला इस एंगल थीटा को कंसिडर करके, ठीक है। यहाँ पर हम बुक में देखते हैं इन दोनों के बीच में एंगल थीटा है और इसी के पूरे कॉम्बिनेशन से हमें ये पूरा स्फीयर मिलेगा, ठीक है। ये जो आर्क है वो है आर डी थीटा। अब ये सारी चीज़ें कैसे आता है उसको हम यहाँ पर करेंगे। सबसे पहले ये जो ट्रायंगल है उसको हम कंसिडर करते हैं। यहाँ पर 90 डिग्री है और ये हमारा सेंटर है और ये थीटा है, ये हमें निकालना है जो कि इस बैंड का रेडियस है, इस रिंग का रेडियस है, ठीक है। इसको हम कैसे निकालेंगे? हम निकालेंगे साइन थीटा को, जो कि बराबर होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस के। परपेंडिकुलर हमारा ये वाला पोर्शन है जिससे हमें रेडियस मिलेगा, तो परपेंडिकुलर जो है वो हाइपोटेनस इंटू साइन थीटा के बराबर होगा। हाइपोटेनस जो है वो हमारे स्फीयर का रेडियस के बराबर है, तो एच के जगह पर हम कैपिटल आर पुट करेंगे, तो ये जो लाइन है वो होगा आर साइन थीटा और वो हमारे बैंड का रेडियस है। हम यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं। अब ये जो दो लाइन है वो है हमारा स्फीयर का रेडियस और ये जो एंगल है वो डी थीटा है। तो ये जो आर्क है उसको हम एल से डिनोट करते हैं। हमें एक फार्मूला पता है कि जो थीटा है वो आर्क डिवाइडेड बाय रेडियस के बराबर होता है, डी थीटा एंगल है यहाँ पर, ठीक है। तो एल ये जो आर्क वाला पोर्शन है वो होगा आर डी थीटा के बराबर। हमने सबसे पहले यहाँ पर रेडियस ऑफ द बैंड निकाला है जो कि आर साइन थीटा के बराबर होता है, तो उसको हम लिखेंगे। फिर उसके बाद हमें लिखना है Area ऑफ द बैंड, इस बैंड का एरिया। तो सबसे पहले हमें इस सर्कुलर शेप को कंसिडर करना है, इस बाउंड्री को, इस सर्कमफेरेंस को हमें कंसिडर करना है एरिया को पता करने के लिए, जो कि टू पाई आर के बराबर होता है। यहाँ पर रेडियस आर साइन थीटा है तो आएगा two pi r sine theta. फिर उसके बाद हमें आगे की तरफ जाना है, जो सेकंड सर्कल है उसके पास हमें जाना है और हमें आर्क के बारे में पता है। आर्क कितना है यहाँ पर आर डी थीटा है, तो आर डी थीटा से जब हम इंटू करेंगे तो हमें इस रिंग का, रिंग जैसे पोर्शन का, बैंड का एरिया मिल जाएगा। तो हम लिखेंगे जो Area ऑफ बैंड है वो बराबर होगा two pi r sine theta into r d theta के। यहाँ पर दो आर है तो उनको जब हम इंटू करेंगे तो आर स्क्वायर होगा, तो हमें मिलेगा two pi r square sine theta d theta. फिर उसके बाद हमें जो है surface charge density लिखना है, जिसको हम सिग्मा के साथ डिनोट करते हैं और वो बराबर होता है चार्ज पर यूनिट एरिया के, यानी कि Q divided by four pi r square के, और ये क्वेश्चन में दिया है, गिवन है। नाउ हम निकालेंगे चार्ज ऑन बैंड। ये जो बैंड है हमारा उधर कितना चार्ज है उसको निकालते हैं। सिग्मा जो है वो चार्ज पर यूनिट एरिया के बराबर होता है, तो चार्ज जो है सिग्मा इंटू ए के बराबर होगा। और सिग्मा क्या है हमारा surface charge density है जो कि चेंज नहीं होगा। इस स्फीयर के लिए उसका surface charge density चेंज नहीं होगा, इसलिए इस बैंड के लिए भी चेंज नहीं होगा। इस बैंड का भी surface charge density सिग्मा होगा, तो उसको हम लिखेंगे इनटू क्या लिखना है हमें एरिया इस बैंड का, वो है हमारे बैंड पर चार्ज। सिग्मा का वैल्यू चेंज नहीं होता है तो स्फीयर का जो surface charge density है उसको हम लिख सकते हैं। बैंड का एरिया हमने यहाँ पर निकाला था तो उसको भी हम लिखेंगे। आर स्क्वायर हो जाएगा कैंसिल, पाई हो जाएगा कैंसिल, तो बचेगा यहाँ पर Q sine theta d theta divided by two. ये है हमारा इस बैंड पर चार्ज। फिर उसके बाद हमें क्या निकालना है, फिर उसके बाद हमें निकालना है current constituted by the band. ये जो बैंड है वो कितना करंट कंस्टिट्यूट करता है, बनाता है, या इसमें कितना करंट प्रेजेंट है। तो करंट जो है वो बराबर होगा चार्ज ऑन द बैंड, इस बैंड पर कितना चार्ज है डिवाइडेड बाय टाइम के, ठीक है। अब ये जो टाइम है वो हमारा बराबर होता है टू पाई अपॉन omega के, जहाँ पर omega angular velocity है। ये एक वेल नॉन फॉर्मूला है, आप चेक कर सकते हो सर्च कर कर गूगल पर। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बैंड पर चार्ज लिखेंगे जो कि अभी हमने ऊपर निकाला था, डिवाइडेड बाय टी का वैल्यू लिखेंगे जो कि two pi divided by omega है। Omega अगर डिवाइड में है तो उसको हम ऊपर मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं। तो हमें मिलेगा Q sine theta d theta omega divided by two two ज़ा फोर पाई। तो लिखते हैं omega को पहले लिखते हैं Q sine theta d theta divided by four pi. ये है हमारे बैंड पर करंट। नाउ हम क्या निकालेंगे, एरिया ऑफ द बैंड. इस बैंड ने जिस एरिया को इनक्लोज किया है, बंद किया है इस रिंग ने जिस एरिया को, वो बराबर होगा पाई आर स्क्वायर के। आर यहाँ पर रेडियस यहाँ पर आर साइन थीटा है तो आएगा pi r square sine square theta. फिर निकालते हैं हम magnetic dipole moment को ऑफ द बैंड, इस बैंड का magnetic dipole moment जो है वो करंट इनटू एरिया के बराबर होता है। तो इस बैंड का करंट जो कि अभी हमने निकाला था उसको हम लिखेंगे इनटू इस बैंड का एरिया जिसको भी अभी हमने निकाला था उसको भी हम लिखेंगे। पाई और पाई जो है वो कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा जो डी म्यू एम है यानी कि dipole moment है बैंड का, वो बराबर होगा omega Q R square sine cube theta d theta divided by four के। यहाँ पर sine square theta into sine theta है तो वो साइन क्यूब थीटा होगा। नाउ हम निकालते हैं टोटल magnetic moment को। ये छोटे से हिस्से का बैंड का magnetic moment है। नाउ हमें निकालना है पूरे स्फीयर का magnetic moment, तो वो हमें इंटीग्रेट करके मिलेगा, ठीक है। ये जो छोटा सा magnetic moment है उसको इंटीग्रेट करके मिलेगा। ये जो इंटीग्रेशन है वो विद रिस्पेक्ट टू थीटा होगा, तो बाकी सारे टर्म्स कांस्टेंट है, omega, charge, radius, इनमें कोई चेंजेस नहीं होगा, सिर्फ साइन क्यूब थीटा का इंटीग्रेशन होगा, ठीक है। फोर भी कांस्टेंट है और एंगल हमारा जीरो से लेकर पाई तक वेरी होगी। अब ये जो साइन क्यूब थीटा है उसको हम sine theta into sine square theta करके लिख सकते हैं, साइन क्यूब बन जाएगा, ठीक है। और हमें ये भी पता है कि जो कोस स्क्वायर थीटा है प्लस साइन स्क्वायर थीटा है वो वन के बराबर होता है, तो साइन स्क्वायर थीटा जो है one minus cos square theta के बराबर आएगा। ये ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूला है, तो उसी को हम यहाँ पर यूज करेंगे। तो हम इंटीग्रेट करेंगे zero to pi, sine theta को हम लिखेंगे, फिर उसके बाद साइन स्क्वायर थीटा के जगह पर one minus cos square theta हमें लिखना है। तो लिखते हैं टर्म्स को omega q r square divided by four integration from zero to pi, sine theta into one जो है वो साइन थीटा होता है, sine theta into cos square theta जो है वो sine theta cos square theta होता है। जो ब्रैकेट के बाहर साइन थीटा और डी थीटा है उनको अंदर हमने इंटू किया है। तो omega q r square divided by four को हम बाहर लिखेंगे और इंटीग्रेशन इन दोनों टर्म्स का अलग से करेंगे, ठीक है। साइन थीटा डी थीटा का हम इंटीग्रेशन अलग से करेंगे और minus sine theta cos square theta का भी इंटीग्रेशन हम अलग से करेंगे। अब इस टर्म को हमें लिखना है omega q r square divided by four, integration हमें करना है साइन थीटा का। तो साइन थीटा का इंटीग्रेशन होता है माइनस कोस थीटा, हम चेक भी कर सकते हैं। ये जो दो टर्म्स है इक्वेशन के उसको हम दोनों साइड पे डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो differentiation of minus cos theta जो है वो माइनस हम बाहर लिखेंगे, कोस थीटा का डिफ्रेंशिएशन होता है माइनस साइन थीटा, तो आता है साइन थीटा सेम। तो इसलिए इंटीग्रेशन ऑफ साइन थीटा जो है वो माइनस कोस थीटा के बराबर होगा। फिर जो इंटीग्रेशन है sine theta cos square theta का वो बराबर होता है cos cube theta divided by three के, और हमें लिमिट्स को भी पुट करना है जो कि ज़ीरो और पाई है। हम चेक कर सकते हैं ये जो cos cube theta divided by three जो है वो आंसर है कि नहीं sine theta cos square theta का इंटीग्रेशन का, ठीक है। तो यहाँ पर हम दोनों टर्म्स को लिखेंगे और दोनों टर्म्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो ये हो जाएगा कैंसिल डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन। तो यहाँ पर बचेगा sine theta cos square theta. Now हमें cos cube theta divided by three का डिफ्रेंसिएशन करना है और वो जो है sine theta cos square theta के एग्जैक्टली बराबर आना चाहिए। तो यहाँ पर वन अपॉन थ्री तो कांस्टेंट है, उसको हम बाहर निकालेंगे। कोस क्यूब थीटा का डिफ्रेंसिएशन होता है three cos square theta, x power n वाला फॉर्मूला हमने यूज़ किया है।
डिफ्रेंसिएशन का। फिर कोस थीटा का भी हमें डिफ्रेंसिएशन करना है जो कि बराबर होता है माइनस साइन थीटा के। थीटा का डिफ्रेंसिएशन होगा वन। अब यहाँ पर थ्री जो है वो कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा minus cos square theta sine theta. Same आया आंसर, बस नेगेटिव साइन है तो यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन है उधर जो नेगेटिव साइन है उसको भी हमें अपने फॉर्मूले में ले लेना है। तो minus sine theta cos square theta आता है differentiation of cos cube theta divided by three. तो जो इंटीग्रेशन है किसका, minus sine theta cos square theta का, वो बराबर होगा cos cube theta divided by three. जो इंटीग्रेशन का आंसर है उसका डिफ्रेंसिएशन जो है वो हमें क्वेश्चन देता है, ठीक है। तो वही हम ऐसे चेक कर सकते हैं, अदरवाइज इंटीग्रेशन का फॉर्मूला हमें याद होना चाहिए। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, इनिशियल और फाइनल वैल्यू को पुट करना है। सबसे पहले थीटा की जगह पर हम फाइनल वैल्यू जो कि पाई है उसको लिखेंगे, फिर माइनस ज़ीरो को लिखेंगे, ये फॉर्मूला है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर हम थीटा की जगह पर पहले पाई लिखेंगे, फिर माइनस आएगा, फिर थीटा के जगह पर हम लिखेंगे zero. Omega Q R square divided by four minus cos pi, उसका मतलब है कोस 180 डिग्री जो कि माइनस वन के बराबर होता है, और कोस ज़ीरो डिग्री जो है वो वन के बराबर होता है। तो यहाँ पर माइनस वन, एक माइनस पहले फॉर्मूले में है minus one, minus one minus one होगा माइनस टू, उसको हम लिखेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर माइनस वन का क्यूब आएगा क्योंकि कोस क्यूब है, ठीक है, और यहाँ पर वन का क्यूब आएगा तो आएगा minus one upon three, minus पहले फॉर्मूले में है वन अपॉन थ्री। फिर हम लिखेंगे omega Q R square divided by four, minus into minus जो है वो प्लस होता है तो आएगा plus two, minus one upon three minus one upon three जो है थ्री दोनों में प्रेजेंट है तो डिवाइड में थ्री आएगा, माइनस वन माइनस वन जो है वो माइनस टू होगी। फिर इसी टर्म को लिखना है, ठीक है। थ्री टू ज़ा होता है six minus two whole divided by three आएगा। फिर omega Q R square divided by four, six में से टू निकालेंगे तो बचेगा फोर, ये दो फोर हो जाएंगे कैंसिल, बचेगा omega Q R square divided by three. और ये है हमारा आंसर स्फीयर पर magnetic moment. वही बुक में भी दिया है, consider a sphere of radius R consisting of large number of narrow bands. हमें एक स्फीयर को कंसिडर करना है जिसका रेडियस are है और उसमें बहुत सारे पतले बैंड्स है, रिंग जैसे शेप है। रेडियस इस बैंड का कितना होगा, इस बैंड का रेडियस होगा R sine theta. वो हमने कैसे निकाला था? साइन थीटा का यूज़ करके निकाला था। साइन थीटा जो है वो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है, हाइपोटेनस यहाँ पर आर के बराबर है। फिर उसके बाद हमें निकालना है area of band. Area of band निकालने के लिए सबसे पहले हमें इस बैंड का सरकमफेरेंस, जो कि ये वाला लेंथ देगा, उसको कंसिडर करना है। Two pi r sine theta ये वाला पोर्शन देगा और आर थीटा डी थीटा जो है वो आर्क वाला पोर्शन दे रहा है। तो जब हम इन दोनों को इंटू करेंगे तो हमें एरिया मिल जाएगा। क्लियरली यहाँ पर फिगर में हमें नजर आ रहा है, ठीक है। Two pi r sine theta d theta इसका सरकमफेरेंस है, ठीक है, रिंग का। और आर और आर को इंटू करेंगे तो आर स्क्वायर होगा। Surface charge density क्वेश्चन में दिया था और बैंड पर जो चार्ज है उसको हम कैसे निकालेंगे? Surface charge density into इस बैंड का एरिया हम करेंगे, ठीक है। Surface charge density हर चीज के लिए सेम रहेगा इस बैंड का। फिर उसके बाद हमें करंट निकालना है। करंट के लिए हमें charge on band divided by time चाहिए। टाइम जो है वो टू पाई अपॉन omega के बराबर होता है। Omega angular velocity है, इसको अगर हम इंटू में कन्वर्ट करेंगे तो omega divided by two pi आएगा, जो कि यहाँ पर किया है। फिर उसके बाद हमने इस बैंड का फिर से एरिया निकाला है। इस बार एरिया में हमने एक सर्कल का यूज़ किया है, सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर का यूज़ किया है। यहाँ पर रेडियस आर साइन थीटा है तो आर साइन थीटा का स्क्वायर होगा। और magnetic dipole moment जो है वो बैंड का करंट इंटू एरिया के बराबर होता है। हमने बैंड पे करंट और एरिया दोनों निकाला है, उसको इंटू करेंगे। टोटल magnetic dipole moment हमें इंटीग्रेट करके मिलता है और इंटीग्रेशन का इनिशियल और फाइनल वैल्यू जो है वो जीरो से पाई तक है। जीरो यहाँ पर होगा और पाई यहाँ पर होगा, ठीक है। बाकी के एंगल को हमने कंसिडर नहीं किया है क्योंकि इसी में जो नीचे वाला हिस्सा है वो भी आ जाता है। जैसे कि ये जो एंगल थीटा है उधर नीचे वाला हिस्सा आ रहा है, तो इसलिए हमें कंप्लीटली घूमने की ज़रूरत नहीं है। 180 तक चले जाएंगे तो नीचे वाला हिस्सा भी आ जाएगा। इसलिए हमने ज़ीरो टू पाई का यूज़ किया है, ज़ीरो टू टू पाई का यूज़ नहीं किया है। साइन क्यूब थीटा को हम sine theta one minus cos square theta करके भी लिख सकते हैं और साइन थीटा से इन दोनों को हम इंटू करेंगे जो ब्रैकेट के अंदर टर्म्स है, तो हमें ये वाला पोर्शन मिलेगा। अब ये जो माइनस है उसको इंटीग्रेशन के अंदर लेकर जाना है तो इसका आंसर होता है cos cube theta divided by three. Initial और फाइनल वैल्यूज को हमें पुट करना है और जब हम इसको सॉल्व करेंगे इनिशियल और फाइनल वैल्यूज को पुट करके तो हमें जो है टू माइनस टू अपॉन थ्री मिलता है, जो कि टोटल वन अपॉन थ्री में कन्वर्ट हो जाता है। फोर को भी जब हम ब्रैकेट के अंदर लाएंगे और ये है हमारा आंसर। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमने बैंड का एरिया दो बार निकाला है और ये जो दो एरिया है वो अलग भी है। ऐसा हमने क्यों किया है? एक एरिया हमने करंट को निकालने के लिए जो है निकाला है और ये वो वाला एरिया है, इस रिंग का एरिया है, ये जो शेल है जिसका छोटा सा हिस्सा हमने कंसिडर किया है वो वाला एरिया है। और यहाँ पर लिखा है जो शेल ऑफ चार्ज है वो रोटेट हो रहा है तो चार्ज इसी पर प्रेजेंट होगा, तो इस एरिया को हमें कंसिडर करना होगा चार्ज को निकालने के लिए, करंट को निकालने के लिए, ठीक है। ये है हमारा स्फीयर और ये है उसका छोटा सा बैंड, छोटा सा हिस्सा, रिंग, ठीक है। अब ये जो एरिया है उसको हमें निकालना होगा क्योंकि यहीं पर चार्ज प्रेजेंट है और अगर हमें करंट निकालना है तो इस टोटल एरिया में कितना चार्ज प्रेजेंट है वो हमें निकालना होगा। ये जो शेल है उधर हमारा चार्ज प्रेजेंट है और हमने पहले जो करंट लूप है उसको कंसिडर किया था एंड जब हमने उधर magnetic moment का फॉर्मूला यूज किया तब हमने जो लूप है हमारा उसने कितना एरिया इनक्लोज किया है उस वाले एरिया को यूज किया था। तो ये वो वाला एरिया है और ये दोनों एरिया जो है वो अलग है, हम क्लियरली देख सकते हैं, ठीक है। ये है हमारा पतला सा बैंड, हम सपोज करते हैं इस बैंड के एरिया को हमें कंसिडर करना है करंट को पता करने के लिए, क्योंकि इसी एरिया में चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होगा, इसी सरफेस पर, इसी शेल पर चार्ज प्रेजेंट है कहा है क्वेश्चन में, तो इस एरिया पर हमारा चार्ज प्रेजेंट होगा, तो यहाँ पर कितना टोटल चार्ज है उसका हमें पता होना ज़रूरी है, इसलिए हमने इस वाले एरिया को निकाला, ठीक है। ये हमारा एरिया नंबर फर्स्ट है। दूसरा एरिया जो है ये अंदर वाला पोर्शन है जो कि एक सर्कल है, हम क्लियरली देख सकते हैं, और ये जो है magnetic moment में यूज होता है। Magnetic moment में लूप का एरिया यूज नहीं होता है, उस लूप ने किस कितने एरिया को इनक्लोज किया है वो वाला एरिया यूज होता है जो कि ए टू है। अब ये सर्कल है तो कितना होगा, सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर। यहाँ पर रेडियस जो है इस लूप का आएगा जो कि आर साइन थीटा है, इसलिए आर साइन थीटा का स्क्वायर आया है। इसलिए हमने यहाँ पर दो एरिया निकाला है, एक एरिया चार्ज को पता करने के लिए और दूसरा एरिया magnetic moment के फॉर्मूले में यूज करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर भी तो वही हमने किया, magnetic moment के फॉर्मूले में जो इनक्लोज एरिया है वो यूज होता है।